हेलो दोस्तों तो हम लोग कांटिनू करते हैं हमारा एडवांस बेल्डिंग सब्जेक्ट प्र डिसकेशन यह इनुट फरस्ट का पार्ट एट है इसमें अपने लोग फिर से डिसकेश करेंगे फिजिक्स आप दी बेल्डिंग आर्क आदे बढ़ेंगे तो यह उनिट फरस्ट है इसलिए बस में हम लोग की फैक्ट आप दी सीट्रिट कैस ऑन आर्क और आइसो धर्म्स आफ आर्क उनको डिसकेश करेंगे इस पार्ट डिवले वीडियो में तो जो पहले डिसकेश करते हैं हीट जनेरेशन एड़ कैठोर्ड एड एड़नोट दिख जगडा बता नहीं तो वह यह इस ही रहता है और डिसी में दो तरह से होता है या तो आप एलेक्टोड को निगेटिब देतो या फिर एलेक्ट्रोड को पॉस्टिव देतो यह हो गाए यह नीजरोड को ब्सक्रूआता है हृत अर्य होता है तो जो एलेक्टॉन का फिलो होता है यह तो हमेशा यह रहता है कि इसली वीटिए देखो उसमें अच्छ अनिमेशन समझाया में तो माइनस से प्लेस की और जब एलेक्टॉन का फिलो होगा तो बनभाई 3 हीट इस पर कैथोर्ट पर जन्रेरेट हो जाएगी और 2 कि अगर यहां पर हम निगेटिव देंगे इसको पॉस्टीब देंगे तो 2 भाइट 3 यहां पर पॉस्टिब के साइड में यहांनि एलक्टोड पर जनर्ट होगी और 1 भाइट 3 हीट इस फे बर 20 पर जनर्ट होगी और एसी अगर अगर लगता है जितना इलेक्टरों का फ्लू तो अब बात करते हैं इंफेक्ट आप ती सील्डीड गैस ऑन आर्क पर हमारे जो सील्डीड गैस का क्या एफेक्ट पड़ता है तो साथ पहली बात तो यह पोरोसिटी को प्रिवाट करती है पोरोसिटी मतलब इसे बेल्डिंग आपने देखी हो गई बार तो इसमें जो बेल्डिंग होती है उसमें हलकल के छेंद से बने होती है जो छिद्र होते हैं उनिको बोलते हैं पोरोसिटी मतलब जो गैसे होती है उनको क्रॉस करकर बाहर ने डलती है तो छेंद बनाकर दूसरा proper penetration, अच्छे से penetration हो जाए, इसमें भी help करती है, और जो build strength है, मतलब जो active होती है gases, उनसे हम क्या करते है, mechanical properties को भी change कर लेते हैं, अपने हिच्छा के साथ से, मतलब जिससे, इससे क्या होता है, strength बगरा बढ़ जाती है, अब बात करते हैं, कि अगर हमें कोई seed gas, select करना है, बेल्टिं के लिए, तो हम किस बात का ध्याम रखेंगे, तो सबसे पहले हम देखेंगे, कि जो मारा filler metal है, वो किस alloy का बना हुआ है, और नमबर दो, material thickness, जिससे हम जो मारा बरपी, इस है, उसकी thickness कितनी है, कितनी thickness पे आप operate करने जा रहे हैं, इसका भी हम ख्याल लखेंगे, तीसरा, mood of the gas metal arc belting, मतलब किस तरह का mood है, उसका मोड है, इस प्रे में है, या sort arc है, उसका भी हम देखेंगे, seeded gas के selection से पहले, और चौता है, belting position, किस तरह की belting position यूज कर रहे हैं upward हो गया, downward हो गया, step की belting position भी इसमें matter करती है, number five, desired penetration profile, मतलब जैसे हमें ये birth pieces हैं, तो इसमें हमें इतना penetrate करना है, माल लिया, change का penetration, तो हम इसको भी consider करके रखते हैं, कि हमें कितना penetrate करना है, बेल्टिंग के दौरान, और अन्ती मर्सम से जरूरी cost, कि हमारा तो cost friendly होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि, कि ये सारे parameters तो satisfy करती है, लेकिन वो इतनी महागी gas है, कि उतने में तुमाही तसबार बेल्टिंग हो जाए, तो cost को भी हम consider करेंगे ही, करेंगे, देखें, जो belting gases होती होती है, एक होती है, innate gases, एक दूसरी होती है, reactive gases, तो mainly uses होती है, बहुत को होती है, carbon dioxide, argon, and argon blends, ब्लेंड ब्लेंड अरगन के mixtures, carbon dioxide, helium, nitrogen, hydrogen and oxygen के साथ, और argon को भी होती है, तो अब अब अपन देखते है, innate and reactive gases, तो जो innate gases होती है, तो इसमें mainly use करते है, organ and helium, ठीक है? वैसे तो जितनी दोबल गासे सोती है, वो सारी, यहां पर use की जा सकती है, लेकिन mainly use करते है, argon और helium, क्योंकि इसके कारण है, क्या कारण है? ठीक है, सबसे पहली बाद तो, यह chemical react नहीं करती है, molten build pool के साथ, ठीक है? आरगन को सबसे जाद यूज करते हैं, सबसे पहली का, कि यह बहुत अबलेबल हो जाता है, ठीक है? और in explosive होता है, मतलब इससे explosion का खतरा नहीं रहा है, इसलिए हम इसको आरगन को यूज करते हैं, बजाए helium के, ठीक है? और जो इससे penetration profile बनती है, वो उंगली की तरह है, मतलब फिंगर की तरह बनती है, अभी आगे दिखाएंगे, चलो अभी देख लो, कुछ इस टैप से, आरगन से penetration profile बनती है, ठीक है? और helium is a very high thermal conductivity, अब जब helium की बात करते हैं, तो वो क्या होता है? उसमें उसकी thermal conductivity बहुत हाई होती है, इसलिए जो वो produce करता है, वो उसकी arc hot होती है, एंड देखें, जो helium है, ये इस टैप से, ये उसका, बतलब इतना दा पाइडरेट नहीं करता है, वो थोड़ा सोलो रहता है मतलब थोड़ा उथला रहता है, उसका build cool बनाता है, ठीक है, और कई बार हम क्या करते हैं, हम mixer यूज करते हैं कि इसका helium और argon का, में लिए इसका, यूज करते हैं, हम इसका यूज करते हैं, अल्मूनियम को, मतलब बेल्ट करने के लिए, जब, जब 1 inch या फिर उसके थोड अब बात करते हैं, मतलब और भी अगर हमें कुछ चाहिए होता है, तो हिसाब से combination बना लेते हैं, इनट गैसे का भी, अब बात करते हैं, रियक्टिव बैसे के, रियक्टिव बैसे काउन से या थी, carbon dioxide, oxygen, nitrogen, hydrogen, और भी जो रियक्टिव सिरिट गैसे होती है, उनको हम यूज यूज करते हैं, यह क्या करते हैं, बूल्ड जो बैल्ड कूल होता है, उसके साथ रियक्ट करते हैं, उसके साथ रियक्ट करके हम उसकी प्रापरटी में चेंज करते हैं, तो जो कि हमें desirable जैसे होता है, उस तरह की हम जैक्टिव गैस का यूज करते हैं, तो, all the combined with argon to get binary sheet gases blend जो हमारे gases होती है उसमें केबल कार्वन डायक्साइट ही ऐसी रियास होती है जिसको हम अकेली सील्डिट गैस की तरह यूज़ करके हैं अधरवाइज सबको आरगन के साथ मिलाके बैंडरी सील्डिट गैस बनाते हैं कि फुल एकक्सेफजन होता है जो की होता है स्टेण Partners questiil का स्टेणस स्टेल को बैट गरने के लिए हम लोग क्या गरते है ट्राय iMisher को यूज़ करते हैं यूझ प्रोफायल के लीते हैं आरगन को इस तरह से कह सबनेगी हमान के तरह मतलब हिंसे से जाएगी हीलियम डिसस गरी जब गए यह थोड़ी दिली रही है एलियम और गन का मिक्षर इन दोनों का मिक्षर जाएगा इतना डेप्ट में जाएगा लेकिन तब फिर थोड़ा उसला रहेगा c o2 co2 कापी depth तक जाए हगा 7 Mina effect एंगे करते हैं 7 बैल्ट mixi जो डीड़ बीड मतलब होता है जो डीडिक अब इसको पौलते है जर्टक बेल्डबीड सेभिड केकर लंक होते है आर्क हेक इस्टेबिल्टी है जो सब्सक्राइम फादिन होती है अब जो बेंड पूल के उपर उसको एफएक्ट करती है ड्रॉप साइज क्या कैसा बनाएं देख रहा है यह भी एफएक्ट होते हैं और पडल फ्लो पडल मतलब होता है पोखार मतलब छोटा सा गठा जो पाली मरा हो सील्ट हो फ्लो होा साइगा यह इसा थे एक रूट करती है किस अरे देखते हैं यही अगर और और oxygen को मिला जें तो यह साइट से इस तरह से कुछ जॉइंट देता है यह तो बस आप फिगर देखे समझ सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं अब अपन बात करते हैं आइसो थर्म्स ऑफ आर्ट की तो समझते हैं कि आइसो थर्म्स होते क्या हैं दीखें कोई भी आ लाइन ऑन दी मैप मतलब एक मैप पर कोई भी लाइन हमने खींस रखी मतलब इसे यह है हमारी प्रोफाइल है इस पर हमने कोई एक इमेजनरी लाइन होती है जो करेक्ट करती हैं इस टैप के टमप्रिचर पॉइंट इसको जो सेम हो मतलब सेम टैप के टमप्रिचर पॉइंट को कनेक्ट करने वाली जो लाइन होती है उनको बोलते हैं आइसो थर्म्स मतलब इसे यहां पर हमारी इस टैप पर बेट्लिंग का वह है इलेक्ट्रोड तो यहां से बेट्ट कर रहा है तो इसके चारो गोल जो मतलब एक एडिया होगा जहां पर वो हीट प्रूज कर रहा होगा यहां पर पूरे पूरे इस गोलाई में 700 डिग्री ही रहेगा अगर इससे उपर बढ़ोगे तो यहां पर मालिया इस एरिया में यह फिर्क्रिक 600 डिग्री रहे रहा है तो अब इस एरिया में जो इसका गोल आ है इसके चारो मतलब लाइन हो के हरे पॉइन पर यहां पर यहां पर 600 डिग्री ही रहे रहेगा और इसी तरह से जो इमेजडरी लाइन से पनाते है उनी को बोलते है आइसो-therms मतलब टम्प्रेच बेशन होता है कि हर एक कोई मतलब का नहीं है लेकिन अब फिर भी अपन इतना समझ लेते हैं अगर एक्जाम में है तो इतना ही देखाने है कि यहां पर कोई लेक्ट रोड है तो उसके चारों में कुछ मतलब हमनमालिया कि इस सेट में जो इलक्टोड है ख्लू होड़ा है मतलब आगेकली बढ़गा है तो नौर्मली हम लाग सकता है कि जो आर्क है वो यहां पर सबसे जादागा फीट रहीगी लेकिन नहीं जब डिरेक्शन इधर है तो यह जो फूल डिफलेक्ट होगे पीछे ठीक है तो सबसे जादागा फीट जून होगा वो यहां पर बनेगा ठीक है और यह लगगो कितना है 15,000 15,000 डिगरी का यहां पर रहा है तो बेल्डिंग डिरेक्शन से तोड़ा पीछ से हो जाता है बस इतना ही है इसमें बिसिकली और यह कैथोड हो गया यह अनूड हो गय से और फिगर से तो दिस इस फ्रॉम मैं साइड थैंक्स फार बिंग बिद में तो आप लोग इसकी पीडिया जो है डिस्क्रिप्शन दॉक से डाउंलोड कर सकते हैं थैंक्यू कर सकते हैं थैंक्यू